C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय आठ। Rashiyon ki Tulna. पृष्ठ एक सौ उनासी। आठ Dashamlav चार Dashamlav तीन। Anupaton se Pratishat. कभी-कभी किसी वस्तु या राशि के भाग अनुपात के रूप में दिए होते हैं और हमें उन्हें प्रतिशत में बदलना पड़ता है। निम्न उदाहरणों पर ध्यान दीजिए। उदाहरण चौदह है। रीना की माताजी ने बताया कि इडली बनाने के लिए एक भाग उड़द की दाल तथा दो भाग चावल की आवश्यकता होती है। इडली के ऐसे मिश्रण में उड़द की दाल व चावल का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हल। मिश्रण को अनुपात रूप में इस प्रकार लिखा जाएगा। चावल अनुपात उड़द की दाल बराबर दो अनुपात एक। अब कुल भाग है दो जमा एक बराबर तीन, अर्थात मिश्रण में दो बटा तीन भाग चावल तथा एक बटा तीन भाग उड़द की दाल है। अतः चावल का प्रतिशत होगा दो बटा तीन गुणा सौ प्रतिशत बराबर दो सौ बटा तीन बराबर छियासठ दो बटा तीन प्रतिशत तथा उड़द की दाल का प्रतिशत होगा एक बटा तीन गुणा सौ प्रतिशत बराबर सौ बटा तीन बराबर तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत। उदाहरण पंद्रह है। रवि, राजू तथा राय में दो सौ पचास रुपये इस प्रकार बांटे गए कि रवि को दो भाग, राजू को तीन भाग तथा राय को पांच भाग मिले। इस बंटवारे में प्रत्येक को कितना धन मिला तथा उनका प्रतिशत कितना था? हल। प्रत्येक के भाग को अनुपात रूप में इस प्रकार लिखा जाएगा। दो अनुपात तीन अनुपात पाँच। सभी भागों का योग हुआ दो जमा तीन जमा पाँच बराबर दस। कुल राशि में प्रत्येक का प्रतिशत। रवि को मिला दो बटा दस गुणा सौ प्रतिशत बराबर बीस प्रतिशत। राजू को मिला तीन बटा दस गुणा सौ प्रतिशत बराबर तीस प्रतिशत। राय को मिला पाँच बटा दस गुणा सौ प्रतिशत बराबर पचास प्रतिशत।
प्रत्येक को मिली राशि दो बटा दस गुणा दो सौ पचास रुपये बराबर पचास रुपये, तीन बटा दस गुणा दो सौ पचास रुपये बराबर पिछहत्तर रुपये, पाँच बटा दस गुणा दो सौ पचास रुपये बराबर एक सौ पच्चीस रुपये। प्रयास कीजिए। एक, पंद्रह मिठाइयों को मनु तथा सोनू में इस प्रकार बांटिए कि उन्हें कुल का क्रमशः बीस प्रतिशत तथा अस्सी प्रतिशत मिले। दो, यदि किसी त्रिभुज के कोणों में अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है, तब उसके प्रत्येक कोण की माप क्या होगी? पृष्ठ एक सौ अस्सी। आठ Dashamlav चार Dashamlav चार, बढ़त या घटत प्रतिशत रूप में। अनेक अवसरों पर हमें किसी राशि में हुई बढ़त या घटत को प्रतिशत रूप में ज्ञात करने की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए, यदि किसी प्रदेश की जनसंख्या पाँच लाख पचास हजार से बढ़कर छह लाख पाँच हजार हो गई, तब ऐसी स्थिति में जनसंख्या की वृद्धि को प्रतिशत के रूप में समझना अधिक आसान होता है। जैसे कहें कि प्रदेश की जनसंख्या दस प्रतिशत बढ़ गई। हम किसी राशि के बढ़ने या घटने को कुल राशि के प्रतिशत के रूप में किस प्रकार प्रकट कर सकते हैं? आइए निम्न उदाहरणों पर विचार करें। उदाहरण सोलह है। एक विद्यालय की टीम ने इस वर्ष छह खेलों में जीत प्राप्त की, जबकि पिछले वर्ष चार में ही की थी। पिछले वर्ष की तुलना में जीत कितने प्रतिशत बढ़ी? हल, जीत की संख्या में वृद्धि बराबर छह घटा चार बराबर दो। प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि बटा आधार वर्ष में जीत गुणा सौ बराबर जीत की संख्या में वृद्धि बटा पिछले वर्ष में जीत की संख्या गुणा सौ बराबर दो बटा चार गुणा सौ बराबर पचास, अर्थात जीत में पचास प्रतिशत की वृद्धि हुई। उदाहरण सत्रह है। किसी देश में पिछले दस वर्षों में अशिक्षितों की संख्या 150 लाख से घटकर 100 लाख रह गई। घटने का प्रतिशत कितना रहा?
हल। प्रारंभिक राशि बराबर प्रारंभ में अशिक्षितों की संख्या बराबर 150 लाख। प्रारंभिक राशि में परिवर्तन बराबर अशिक्षितों की संख्या में घटत बराबर 150 घटा 100 बराबर 50 लाख। अतः प्रतिशत घटत बराबर राशि में परिवर्तन बटा प्रारंभिक राशि गुणा 100 बराबर 50 बटा 150 गुणा 100 बराबर तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत। अतः घटने का प्रतिशत तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत है। प्रयास कीजिए। एक, बढ़ने या घटने का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। कमीज का मूल्य 280 रुपये से घटकर 210 रुपये हो गया। किसी परीक्षा में प्राप्तांक बढ़कर 20 से 30 हो गए। दो, मेरी माताजी कहती हैं कि उनके बचपन के समय पेट्रोल की दर एक रुपये प्रति लीटर थी और आजकल यह बावन रुपये प्रति लीटर है। पेट्रोल की दर में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? पृष्ठ एक सौ इक्यासी। आठ Dashamlav पाँच। किसी वस्तु से संबंधित मूल्य अर्थात क्रय तथा विक्रय। मैंने इसे 600 रुपए में खरीदा और मैं इसे 610 रुपए में बेचूँगा। ये एक दुकानदार की सोच है। जिस मूल्य पर कोई वस्तु खरीदी जाती है वह उसका Kraya Mulya यानी कॉस्ट प्राइस कहलाता है। इसे संक्षिप्त में क्र मू यानी सीपी लिखा जाता है। जिस मूल्य पर कोई वस्तु बेची जाती है वह उसका Vikraya Mulya यानी सेलिंग प्राइस कहलाता है और इसे संक्षिप्त में वी मू यानी एस पी लिखा जाता है। आप किसे अधिक अच्छा कहेंगे, यदि किसी वस्तु को Kraya Mulya पर ही या उससे कम मूल्य पर या उससे अधिक मूल्य पर बेचा जाए? Kraya Mulya तथा Vikraya Mulya के आधार पर आप तय कर सकते हैं कि कोई वस्तु बेचकर आपको लाभ हुआ या नहीं। यदि Kraya Mulya यानी सीपी Vikraya Mulya यानी एसपी से कम है, तब लाभ होगा एसपी माइनस सीपी। यदि Kraya Mulya यानी सीपी Vikraya Mulya यानी एसपी के बराबर है, तब न लाभ तथा न हानि।
यदि Kraya Mulya सीपी Vikraya Mulya एसपी से ज्यादा है तब हानि होगी बराबर सीपी घटा एसपी, यानी Kraya Mulya घटा Vikraya Mulya. आइए कुछ वस्तुओं के क्रय तथा Vikraya Mulya देखकर कथनों को समझने का प्रयत्न करें। एक खिलौना बहत्तर रुपये में खरीदा गया और अस्सी रुपये में बेचा गया। एक टी शर्ट एक सौ बीस रुपये में खरीदी गई और सौ रुपये में बेची गई। एक साइकिल आठ सौ रुपये में खरीदी गई और नौ सौ चालीस रुपये में बेची गई। अब पहले कथन पर विचार करते हैं। यहाँ Kraya Mulya बहत्तर रुपये है तथा Vikraya Mulya अस्सी रुपये है, अतः Vikraya Mulya अधिक है Kraya Mulya से। अतः लाभ बराबर एसपी घटा सीपी बराबर अस्सी रुपये घटा बहत्तर रुपये बराबर आठ रुपये। अब आप अन्य दो कथनों की इसी प्रकार सोचकर व्याख्या करें। आठ Dashamlav पाँच Dashamlav एक लाभ या हानि प्रतिशत में। लाभ या हानि को प्रतिशत रूप में ज्ञात किया जा सकता है। ध्यान में रखिए कि इसे सदैव Kraya Mulya पर ही परिकलित करते हैं। उपरोक्त उदाहरणों में हम प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि भी ज्ञात कर सकते हैं। आइए खिलौने वाला उदाहरण ही लेते हैं। यहाँ है सीपी बराबर बहत्तर रुपये, एसपी बराबर अस्सी रुपये तथा लाभ बराबर आठ रुपये। लाभ प्रतिशत ज्ञात करने के लिए नेहा तथा शेखर ने निम्न विधियां प्रयुक्त कीं। पृष्ठ एक सौ बयासी। नेहा ने हल इस प्रकार किया। लाभ प्रतिशत बराबर लाभ बटा क्रमू गुणा सौ बराबर आठ बटा बहत्तर गुणा सौ बराबर एक बटा नौ गुणा सौ बराबर ग्यारह एक बटा नौ। अतः लाभ प्रतिशत बराबर ग्यारह एक बटा नौ। यहाँ एक चित्र में नेहा को सोचते दिखाया गया है। लाभ या हानि प्रतिशत हमेशा क्रमू पर।
शेखर ने इस प्रकार किया। बहत्तर रुपए पर आठ रुपए लाभ प्राप्त होता है, अतः सौ रुपए पर लाभ बराबर आठ बटा बहत्तर गुणा सौ, अतः लाभ प्रतिशत बराबर ग्यारह एक बटा नौ। इसी प्रकार आप दूसरे प्रश्न में भी हानि प्रतिशत ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ सीपी बराबर एक सौ बीस रुपये, एसपी बराबर सौ रुपये है, अतः हानि बराबर एक सौ बीस रुपये घटा सौ रुपये बराबर बीस रुपये। हानि प्रतिशत बराबर हानि बटा क्र मू गुणा सौ बराबर बीस बटा एक सौ बीस गुणा सौ बराबर पचास बटा तीन बराबर सोलह दो बटा तीन प्रतिशत। अतः हानि बराबर सोलह दो बटा तीन प्रतिशत। एक सौ बीस पर हानि बराबर बीस रुपये, अतः सौ रुपये पर हानि बराबर बीस बटा एक सौ बीस गुणा सौ बराबर पचास बटा तीन बराबर सोलह दो बटा तीन। अतः हानि प्रतिशत सोलह दो बटा तीन है। अब आप साइकिल वाला उदाहरण हल करके देखिए। हम यहाँ यह भी देखते हैं कि किसी वस्तु से संबंधित Kraya Mulya, Vikraya Mulya तथा लाभ या हानि में तीन राशियों में से कोई भी दो राशियाँ ज्ञात हों तो तीसरी राशि ज्ञात की जा सकती है। उदाहरण अठारह। एक फूलदान का लागत मूल्य एक सौ बीस रुपये है। यदि दुकानदार इसे दस प्रतिशत हानि पर बेचता है, तब उसका Vikraya Mulya ज्ञात कीजिए। हल। पहले दी हुई राशियों को पहचानते हैं। दिया है Kraya Mulya बराबर एक सौ बीस रुपये तथा हानि प्रतिशत बराबर दस। हमें ज्ञात करना है Vikraya Mulya. सोहन ने इस प्रकार हल निकाला। दस प्रतिशत हानि का अर्थ है यदि क्रय मूल्य बराबर सौ रुपये तब हानि बराबर दस रुपये, अतः Vikraya Mulya बराबर सौ घटा दस रुपये बराबर नब्बे रुपये। जब क्रय मूल्य बराबर सौ रुपये तब Vikraya Mulya बराबर नब्बे रुपये। अतः जब क्रय मूल्य बराबर एक सौ बीस रुपये है तब Vikraya Mulya बराबर नब्बे बटा सौ गुणा एक सौ बीस बराबर एक सौ आठ रुपये।
आनंदी ने इस प्रकार हल किया। हानि बराबर Kraya Mulya का दस प्रतिशत बराबर एक सौ बीस रुपये का दस प्रतिशत बराबर दस बटा सौ गुणा एक सौ बीस बराबर बारह रुपये। अतः Vikraya Mulya बराबर Kraya Mulya घटा हानि बराबर एक सौ बीस रुपये घटा बारह रुपये बराबर एक सौ आठ रुपये। पृष्ठ एक सौ तिरासी। दोनों ही विधियों से Vikraya Mulya एक सौ आठ रुपये प्राप्त होता है। उदाहरण उन्नीस। एक खिलौना कार का Vikraya Mulya पाँच सौ चालीस रुपये था। एक दुकानदार ने उसे बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा। खिलौने का Kraya Mulya क्या था? हल। हमें पता है कि Vikraya Mulya बराबर पाँच सौ चालीस रुपये तथा लाभ बराबर बीस प्रतिशत। हमें ज्ञात करना है Kraya Mulya. अमीना ने इस प्रकार हल किया। बीस प्रतिशत लाभ का अर्थ है कि यदि Kraya Mulya सौ रुपये हो तो लाभ बीस रुपये तथा Vikraya Mulya सौ जमा बीस बराबर एक सौ बीस रुपये होगा। अर्थात एक सौ बीस रुपये Vikraya Mulya होने पर Kraya Mulya बराबर सौ रुपये। अतः पाँच सौ चालीस रुपये Vikraya Mulya होने पर Kraya Mulya बराबर सौ बटा एक सौ बीस गुणा पाँच सौ चालीस रुपये बराबर चार सौ पचास रुपये। अरुण ने प्रश्न इस प्रकार हल किया। लाभ बराबर Kraya Mulya का बीस प्रतिशत तथा Vikraya Mulya बराबर Kraya Mulya जमा लाभ। अतः 540 बराबर Kraya Mulya जमा Kraya Mulya का 20 प्रतिशत या 540 बराबर Kraya Mulya जमा 20 बटा सौ गुणा Kraya Mulya बराबर कोष्ठकों में एक जमा एक बटा पाँच गुणा Kraya Mulya बराबर छः बटा पाँच Kraya Mulya, इसलिए 540 गुणा पाँच सौ छः बराबर Kraya Mulya या 450 रुपये बराबर Kraya Mulya. इस प्रकार दोनों विधियों से Kraya Mulya 450 रुपये है। प्रयास कीजिए।
एक एक दुकानदार ने एक कुर्सी तीन सौ पिछहत्तर में खरीदी तथा चार सौ रुपये में बेच दी। उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। दो, एक वस्तु पचास रुपए में क्रय की गई तथा बारह प्रतिशत लाभ पर बेच दी गई। उसका Vikraya Mulya ज्ञात कीजिए। तीन, एक वस्तु दो सौ पचास रुपए में बेचने पर पाँच प्रतिशत लाभ प्राप्त हुआ। उसका Kraya Mulya क्या था? चार, एक वस्तु पाँच प्रतिशत हानि उठाकर पाँच सौ चालीस रुपए में बेची गई, उसका Kraya Mulya क्या था? अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश। वाचन स्वर गौरव मारवा। तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो। तकनीकी सहायक विकास सांगवान। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.